प्रजस्थान तेलांगरा में चरम पर चुनाव प्रचार पियम मोदी और अमित शाह समेत जेपी नट्डा राजस्थान में करेंगे रैली और रोडशो अन्न दलों ने भी संभाला मूर्चा कॉंगरेस ने जारी किया राजस्थान का चुनावी घोशना पत्र, सरकारी नौकरी और बीमा योजना समेत किये गए लुभावने वादे गहलोद खड़गे समेत राहूल गांधी आज करेंगे कई चुनावी रैलिया राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूर ईशा के दोरे पर मयूर भंज में कौशल प्रिशिक्षन केंद्र का किया उद घाटन बादाम पहार से तीन नई ट्रेनों को भी दिखाई हरी जंडी भारत उस्ट्रेलिया के विदेश मंत्रियों के बीच दिल्ली में आज फॉरेंड मिनिस्ट्रील फ्रेमवर्क डैलॉग रणिंतिक साजीदारी में सहयोग के अलावा क्षेति और अंतरास्ट्रिये मसलों पर होगी बातचीत इस्राइल हमास संघर्ष पर चर्चा के लिए ब्रिक्स देशों के आपात कालिन वर्च्वल बैठक आज दक्षिन अफ्रीका के राष्ट्रपती करेंगे बैठक के दक्षता सेंगत रास्ट महा सचीवी होंगे बैठक का हिस्सा और गोवा में चल रहे भारती अंतरास्ट्रिय फिल्म महुत्सों में हुआ Creative Minds of Tomorrow का अधगाटन सूचना और प्रसार्ण मंत्री अनराक सिंठा कुरने के शुरुआ स्वागत है आप सभी का समाचारों में मैं हूँ अजय मिनिस्ट्र प्रदान मंत्री नरेंद मोदी ने एक बार फिर से आज उत्राखंड के मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी से फोन पर बात की और मजूदा घटना कर्म समेत रहत और बचाव कारियों की जानकारी लिए इस दोरान उन्हें छे इंच व्यास की पाइपलाइन के सफलता पूरवक मलबे के आर पार किये जाने और इसके माध्यम से भोजन और अन्य जरूरी सामान श्रमिकों तक पहुंचाने के विश्यमें आउगत कराया गया प्रदार मंत्री को धामी ने जानकारी दी कि श्रमिकों ने एंडो स्पैक एक फ्लैक्सी कैमरे की मदद से बातचीत किये और उनकी कुशलता की जानकारी भी दी गई इसके बाद प्रदार मंत्री ने आज एक बार फिर से उत्तरा खंड के मुख्य मंत्री के साथ बातचीत की और ये स्पेशल वीडियो आज जारी किया गया है राहत की बात ये है कि पहली बार कोई कैमरा इस तरह की गतिविदियों को हम तक पहुँचा पा रहा है और सभी मजदूर वहाँ पर सुरक्षित बताये जा रहे हैं रोशनी, खाने पीने की वस्तुएं और जो दूसरी जरूरी साजु सामान है उसकी कोई भी दिकत नजर नहीं आ रही है बड़ी रहात की खबर और जैसा कि हम लगातार आपको ये जो six-pronged strategy कल से ही बनाई गई थी उसकी जानकारी आप तक पहुचा रहे हैं मारे संभादाता उपियादों भी वहाँ पर हैं लगातार comprehensive rescue plan के बारे में दर्शकों को पलपल की खबरें पहुचा रहे हैं पहले four centimeter के जो pipes थे उनको डालने की कोशिश की जा रही थे फिर उनका व्यास बढ़ाया गया अब six mm की pipe को डाला गया है और अच्छी बात यह है कि अब मलबे के आर पार जाने की कोशिश की गई है और प्रधान मंतरी ने कहा कि श्रमिक भाईयों को भाईयों को बाहर निकालना ये इस वक्त की सर्प से बड़ी प्रात्मेकता है उत्रकाशी में बन रहे सिलक्यारा सुरंग में फसे श्रमिकों की पहली बार तस्वीरे सामने आई हैं जी हाँ ये बल बहुत ही भाउक कर देने वाला है लेकिन खुशी की बात ये है कि सभी श्रमिक सुरक्षित हैं बचा अवयान में जुटे अधिकारियों ने एंडोस्कोपी कैमरे के जरीए ये वीडियो कैप्चर किया है उनसे वाकी टॉकी के जरीए बात चीद भी किये मजदुरों को निकालने के लिए दस दिनों से रेस्क्यू अपरेशन चला जा रहा है आप पाइस के बात करें आप पाइस के पास आखे वोकिता किसे बात करे ये कौन है ये फिसोजी ताखर पामोगो बरे ये अपको यह से देख रहे हैं आप पाइस के पास आखे वोकिता किसे बात करे ये कौन है ये फिसोजी ताखर पामोगो बरे ये अपको यह से देख रहे हैं आप पाइस के पास और उत्रकाशी में सुरंग के अंदर फंसे मजदूरों के लिए भोजन तयार किया जा रहा है छे इंच की पाइप के जरिये मजदूरों तक खाना पुंचाया जाएगा इससे पहले बोतलों में पैक करके मजदूरों को खिच्डी भेजी गई थी मजदूरों को निकालने के लिए लगातार दस दिनों से उपरेशन चारी है रेस्क्यू मजटी एजनसियों को कल बड़ी सफलता मिली मजदूरों को पहली बार खिच्डी दाल और फल भेजे गए इसी तरह से पहली बार नौ दिन से फसे मजदूरों को गर्म खाना दिया जा सका दरसल सुरंग में 6 इंच व्यास की पाइप मलबे के आरपार होने के बाद ये मुम्किन हो पाया है अभी तक 4 इंच की कंप्रिसर पाइपलाइन के जरीए खाने पीने के कुछ हलकी फुलकी चीज़ें वहां तक पहुचाई जा रहे थे लेकिन अब पाइपलाइन के जरीए श्रमिकों तक खादे सामगरी दवाएं और दूसरे सामाने आसानी से भेज़े जा सकेंगे बचाव कारे में लगी केंद्र एजनसियों, S.T.R.F. और प्रदेश प्रशासन की टीमों की ओर से दिन रातकाड़ी मेहनत की जा रही है सभी श्रमिकों कुछ रक्षित बाहर निकालने के लिए युद दिस्तर पर काम चल रहा है खुद प्रदान मंतरी मुदी की तमाम परिस्तितों पर नजर है और वो केंद्र सरकार की ओर से जरूरी सहायता भी भेज रहा है 12 नॉमबर को भूस खलन के बाद सिलके आरासुरं के कुछ हिस से ठहने से 41 निर्माड करने वाले मजदूर उसमें फस गये थे अरब खबर चुनावी रजजन से निर्वाचनायो के आदेश पर मर्द प्रदर्श के भिंड जिले में अटेर विधान सभा कुछेतर की मतदान केंद्र किशुपूरा नंबर तीन पर आज फिर से मतदान हो रहा है सुबह साथ बज़े से शुरूहा मतदान शाम छे बज़े तक चलेगा पुनर मतदान में मतदाताओं के बाए हाथ की मध्यमा अंगली में स्याही लगाई जा रही है राजस्थान के चुनावी रण में बीजे पी ने अपनी पूरी ताकत जोंक दी है पुनर मंतरी नरेंदर मोदी लगातार यहां अलग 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 अलाकों में रैली और रोडशो कर रहा है आज पीम सबसे पहले अंता में मतदाताओं से मखातिब होंगे वे यहां पर विशाल चुनावी जनसभा को समोधित करेंगे उसके बाद पीम कोटा के दशहरा मैदान में दो फ़र के बाद रैली करेंगे साथी तीन जिलों की दस सीटों के भाचपा प्रत्याशियों के समर्थन में प्रचार करने प्रधान मंतरी नरेंद मोधी दो फ़र के बाद करॉली पहुँचेंगे और सिधात सिटी में जनसभा करेंगे शाम को एक और कारिकरम में जैपूर में एक भव्य रोड शो में भी वो हिस्सा लेंगे सपहले वरिष्णेतामित शाह आज सबसे पहले किशन गड़ विधान सभा प्रत्याशिय के लिए खैर्थल में जनसभा करेंगे और उसके बाद सीकर में लोगों से भाचपा प्रत्याशिय के लिए वोट मागेंगे दोपार बाद जुझनुकी नवलगर विधान सभा सीक पर भाचपा प्रत्याशिय के हक में प्रचार करेंगे शाम को पांच बिजे सवाई माधोपूर में भव रोड शो भी करेंगे वही भाचपा के राश्चे धक्ष जेपी नड़ा भी आज राजस्थान के रण में वोटरों के साधने की कोशिश करेंगे नड़ा सीकर जिले की धोत और फत्यपूर विधान सभा सीटों पर भाचपा प्रत्याशियों के हक में रुशाल जनसभाओं को संबोधित करेंगे दोपर बाद नड़ा बीका निर में एक भव रोड शो करेंगे 25 तारीक होने वाले राजस्थान विधान सभा चुनाव गिले सत्तारूर दल कॉंग्रेस ने आज अपना घोशना पत्र जारी किया इस घोशना पत्र में कॉंग्रेस ने किसानों का 2 लाख रुपए का ब्याज मुक्तकर्ज चाती जनगरना कराने का वाइदा, OPS को लेकर का कानून बनाने और 5 साल में 10 लाख नोकरियां देने सहीत कई बड़े वाइदे किये कॉंग्रेस इरास्थिया ध्यक्ष मलेकारजुन खड़गी की मौझूदगी में कॉंग्रेस ने ये घोशना पत्र जारी किया सवच भारत अभियान के प्रति अपनी प्रति बद्धता के लिए जाने जाने वाले प्रधान मंतिर नरेन नमोदी ने एक बार फिर इसी उद्देश्च के प्रति अपना समर्पन प्रदरशित किया है सो मौर को राजस्थान के बीकानिर में एक विशाल रोडशो के बाद प्रधान मंतिर ने रोडशो के मार्पर ततकाल सफाई अभियान चलाने का आतेश्ट दिया प्रधान मंतिर ने लगातार इस बात पर जोड़ दिया है कि कारिक्रमों के समापन के तुरंद बार रोडशो और रैली स्थलों के मार्गों को भाजपा टीम दोरा साफ किया जाए ऐसा ही कुछ इन दोर में भी देखा गया जहां कारिक्रम के समापन के कुछ घंटों के भी तरही रोडशो का मार्ग साफ कर दिया गया था बीका नेर पूर्व से बीजेपी उमीदवार और बीका नेर राजगराने के वनिशस सिद्धी कुमारी इस बार अपने जीत को लेकर के विश्वास से भर पूर है उन्हें भरोसा है कि पीए मोदी के नेत्रित में उन्हें चौथी बार जीत मिलेगी सिद्धी से खास बाचित की हमारे समबादा ता विशाल बेरिस्टोर बीका नेर में हूँ और बीका नेर इस्ट से बीजेपी कैंडिटेट है बीका नेर की पूर राजगरारी सिद्धी कुमारी आया मुसे बात करते हैं हमेशा से आप जीत रही हैं और किस तरह का कॉन्फिटेंस है बार बस मैं अपनी ताकत लगा रही हूं कैंपेइन कर रही हूं और अच्छी रिजल्ट की कामना कर रही हूं हर बार आप जीतती है और आप सूचते कि नेक्स ताइम मैं कुछ और नया करूंगे इस बार क्या प्लान है क्योंकि अगले साल जो है जेनरल इलेक्शन भी है डिवेलिपमेंट का प्लान है और अच्छा डिवेलिपमेंट शिक्षा चिकितसा में हो उसका प्लान है महिला सुरक्षा को लेकर बीजेपी ने बहुत बड़ा इशू बनाया है और इलेक्शन अपने मैनिफेस्टों में भी उन्होंने बोला है आपके लिए एक इतना बड़ा इशू अगर हम गेलो सरकार की बात करें तो कहीं पेभी महिला के साथ कोई भी तरह का अत्याचार एकदम बारबैरिक है उसको कंडेम ही किया जा सकता है मेरे समझ के बाहर है कि इस तरह की वारदातें राजस्तान जैसे धर्म भीरू प्रदेश में हो सकती है बहुत दुख होता है यह है सिद्धी कुमारी जिनका यह कहना है कि महिला त्याचार राजस्तान में बहुत बड़ा मुद्दा है और यह पूरी कॉन्फिडेंट है कि राजस्तान में बीजेपी को जीत में लेगी कैमरमेन मोहित के साथ मैं विशाल बेरिस्टो डीडी नियूस बीका निर तेलंगरा में भी विधान सभा चुनाओ के लिए प्रचार अभियान चरम पर है वरिष्ट बीजेपी नेता मित्शाह ने पार्टी के सत्ता में आने पर हल्दी किसानों को लाभकारी मूले दिलाने का वायदा किया है श्रा कहा रहा है कि भाच्पा मुसल्मानों के लिए यहां अरसम विधानिक चार प्रतिशत आरक्षन को खत्म कर देगी उन्हेंने का कि बियरेस मजलिसे इत्तेहादुल मुसलिमीन MIM की टरकी वज़े से हैदराबाद मुक्ति दिवस नहीं मना रहा है और बीजेपी सरकार के सत्ता में आते ही मुक्ति दिवस आधिकारिक तोर पर मनाया जाएगा इसके लावा केंद्रिय मंत्री और तेलंगाना भाज़पा प्रमुख जी किशन रेड़ी ने सनत नगर विधान सभा में भाज़पा मिद्वार मैरी शर्शिधर रेड़ी के समर्थन में रोटशो किया प्रेस कॉंफरेंस में उन्हें आरोप लगाते ही कहा कि करनाटक की सरकार लोगों पर तेलंगाना चुनाव कर लगा रही है और ये राशी यहाँ भेज रही है तो वहीं करनाटक सरकार में मंत्री और कॉंग्रिस नेता प्रियांग खड़गे आरोपों को बेबुनियाद बता रहे हैं ब्यारस प्रमुक और मुख्यमंत्री के केचंद शेखर राओ भी लगातार रैलियों में कहा रहे हैं कि लोग कॉंग्रिस पर भरोसा करके एक बार फिर से दोखा दड़ी का शिकार ना हो वहीं MIM प्रमुक और ऐसी पैदल यात्रा के जरीए मतदाताओं से संपर्ख स्तापित कर रहे हैं वह ऐसी समान रागरिक सहिता पर एक समित के गठन का वायदा करने वाले अपने घोशना पत्र के लिए भाजपा की आलोचना कर रहे हैं इस बीच तेलंगाना में BSP अध्यक्ष RS प्रमीर कुमार ने कहा कि राज्य में 10 लाख नौकरियां पैदा की जाएंगी राश्टपती द्रौपदी मुर्मू ओडिशा के दोरे पर हैं राश्टपती ने आज पहाडपुर गाओं में कौशल प्रिशिक्षन केंदर का शुभारम किया इसके लावा उन्होंने बादाम पहाड रेल्वे स्टेशन का दोरा करके तीन नई रेल गाडियों को घरी जंडी दिखाई है इन रेल गाडियों में बादाम पहाड टाटा नगर मेमू बादाम पहाड राउल केला साप्ताहिक एक्सप्रेस और बादाम पहाड शाली मार्क साप्ताहिक एक्सप्रेस शामिल है आयोध्या में प्रसिद कार्तिक पूर्णिमा मेले का पहला चरण जो की चौदा कोसी परिक्रमा होती है कड़े सुरक्षा के बीच कल बीती मध्यरात्रे से शुरू हो गई जो आज दिन भर चलेगी इस सवसर पर बड़ी संख्या में सरी उसनान के बाद स्रद्धालू, राम जन्म भूमी, कनक भवन, हनुमान गढ़ी आदि मंदरों में दर्शिन पूजन कर रहे हैं और नागेश्वरनात महादेव को अभिशेक करने के लिए स्रद्धालू की भारी भीर उमड रही है जिला प्रशासन ने मेले में 15 लाग स्रद्धालों के शामिल होने का दावा किया है स्वयम सेवी संगठनों ने जगया जगया शिवर लगाये हैं और प्रशासन क्लोज सर्किट टेलविजन के साथ ही द्रोन कैमरे के माध्धम से संपूर्ण मेलाक्षेतर पर नजर रखे हुए हमें बहुत खुशी है जो राम मंदिर बन रही है मैं योगी जी को बहुत धन्नबाग देना चाहता हूँ क्यूंकि ये मंदिर कोई नहीं बनवा पाए योगी जी और मोधी जी मिलके बनवा दिये इसलिए मैं बाजपा सरकार को साधर परणाम और धन्नबाग करते हैं वारारसी के बीच्चु का सरसुंदरलाल चेकितसाल है अब हरदय रोगियों को विश्विस्तरी सुविधाएं देगा क्योंकि यहाँ पर दो मशीने इंट्रा-कॉर्डियल अल्ट्रसाउंड और इंट्रा-वैस्कुलल अल्ट्रसाउंड लगाई गई है इससे मरीजों को कैसे फाइदा होगा चेकितसा विज्ञान संस्थान के निदेशक और हरदय रोग विभागा दक्ष के साथ ये विश्विस पात्ची देखे हरदय रोग विभाग में आईस एंड आइवेस करके एक मसीन लगाई गई है और इसके लिए जो नेत्रित्व मिल रहा है चेकितसा विज्ञान संस्थान के निदेशक ड़क्टर एसन संख्वार जी का मिल रहा है डग साथ ये जो मसीने लगी है इनको आप किस तरह से देख रहे हैं काशी इंदुविश्विद्याले के सरसुंदरलाज चेकितसाले के लिए बिभागा दर्ची के अथक प्रयाद से मसीने वहाँ पर आई और ये मसीने बहुत ही उपयोगी हैं ऐसे मरीज जिनमें की धमनिया बिल्कुल लगबग रुख चुकी होगती थी और कुछ भी संभाव नहीं होता था तो उनमें भी एक टक्नीकी होती है जिसके दोरा दमनियों को पुना खोल करके और उनमें स्टेंटिंग वगरा की जा सकती है तो बहुत ही लापकारी होगी और जो मरीजों को दूसरे संस्थानों में जाना पड़ता था उनहीं जाना पड़ेगा यहाँ ही पर उन्हें सुबदा मिल जाएगी और जो ऑपरेशन करने की कई वारा सता पड़ जाते थी वो भी दर कम हो जाएगी कुल मिला के ही कहना है कि यह मसीने बहुत ही सदूपी होगी है मरीजों के हिद के लिए बहुत ही अच्छी है अमसंकर जी चुकी आम जन्मानस को समझने के लिए इन मसीनों का किस तरह का प्रयोग है और मरीजों के लिए क्या लाब मिलेगा क्या फाइदा मिलेगा यह जो अभी हम लोगों ने तीन मशीने जिसके बारे मैं आपको बताया कि अभी हम लोगों ने इन्लोगरेट किया था आज से 1.5 दसक पहले हम लोगोह ने सबसे पहले जो पलास्टिकी्य सुरवाथ की थी और देर दसक के अंदर हम लोग ये जो अभी जो मशीने हैं ये दुनिया की सबसे उत्तम मशीने हैं दो तरह की मशीने हैं एक है जो अल्टरसॉंट की टिकनोलोजी के पे आधारित है और दूसरा जो है रोटा प्रो ये दुनिया की सबसे उत्तम और हाई मानक वाली ये मशीन आई है दिल्ली में प्रदूर्शन के समस्या लगातार बनी हुई है केंद्रे प्रदूर्शन नियंद्रन बोर्ड के मताबिक दिल्ली में वायु गुणवत्ता भी बहुत खराब श्रेणी में है कई स्थानों पर आज सुबह EQY 300 के पार दर्ज किया गया दिल्ली समयत NCR के सभी प्रमुक शहरों में हावा की गुनवत्ता बेहत खराब श्रेणी में है और सुचकांग 300 से पार है आने वाले दिनों में इससे कोई बड़ी राहत नहीं मिलने वाली क्योंकि मौसम की परिस्थितियां अपका तिकूल बनी हुई उदर मुंबई में भी प्रदूर्शन की स्थिति पर मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने बीमसी द्वारा उठाए गए एक कदमों का जैजा लिया मुंबई में वायू प्रदूर्शन की गंभीरता को देखते हुए हावा साफ करने के कई उपाय किये जा रहा है मुंबई में सडकों के साथ-साथ फुटपाथ पर भी पानी का छिड़काव किया जा रहा है शिंदे ने कहा कि अगर जरुद पड़ी तो हम क्लाउट सीडिंग करवाएंगे और दुबई की एक कंपनी के साथ इसके लिए M.O.U. भी साइन किया जाएगा पिछले कई हाथे में पुलुशन की लेवल बड़ी थी इसलिए मैंने एक स्पेशल बैटक ली थी उनको इंस्ट्रक्शन दिये हुए थे कि मुंबई का पुलुशन कम करना है और इसके लिए मैंन पावर आउट्सोस करो ज़्यादा टीम लगा दो और रोड की सफाई करो रोड की डेबरीज को निकाल दो उसके साथ रोड को पानी से दोना है इसलिए मैंने कमिश्टर जी को काया कि एक हजार टेंक कर आप रेंड पे ले लो एंटी स्मोक गन यूज किया है एक दम जेटिंग मशिन यूज की हुई है ताकि अभी मैं देख रहा हूँ आज कि पूरी तरह कार्कोरेशन के लोग रास्ते पे उतर कर काम कर रहे है जरूत पड़ेगी तो क्लाउड सीडिंग भी करने की मैंने सुचना दी हुई है एक दुबाई बेस जो कमपणी है उसके बस उसका एकुरेट काम है एकुरेश से 100% है तो उनसे भी मुई होगा एक छोड़ा सा प्रेक लेते हैं अब देखते रहे हैं टीडी नियूस साल बरस और सदी नहीं एक यूग गुजर जाएगा उम्र न पूछो वंडर की जब फर्क नज़राएगा वंडर सिमेंट फर्क नज़राएगा समझारों में एक बफिस हस्वागा थे आपका आज विश्व मत्स दिवस है हर साल 21 नमंबर को इसे दुनिया भर में मनाया जाता है दुनिया भर में सभी मचवारों, मचली किसानों और सम्मंदित हित धारकों के साथ एक जूटता प्रदरशित करने के लिए ये दिन मनाया जाता है इस मौके पर आज केंद्रि मत्स परशुपालन और डेरी मंत्री परशुत्तम रुपाला अहमदाबाद ने भारती वैश्विक मत्स सम्मेलन का उधगाटन कर रहा है दो दिनों के इस सम्मेलन का विश्व मत्स और जल संबदा का महत्व है सम्मेलन का उधेश है लावदायक चर्चाओं बाजार की जानकारियों और नेटवर्किंग की जरीए महत्वपूर्ण हितधारकों को एक मंच पर लाना है उधगाटन समारों में लगबग 10 देशों का उच्चस्तरी शिष्टमंडल उपस्तित रहेगा श्रिलंका द्वारा रिहा किये गए तमिलनाड के 15 मचवारे आज सुभचे नई एरपोर्ट पहुँचे श्रिलंकाई समुद्री क्षेत्र के पास मचली पकड़ने के श्रिलंकाई पुलीस ने इन्हें हिरासत में ले लिया था भारत अस्ट्रेलिया के विदेश मंत्रियों के बीच आज नई दिल्ली में 14 मी विदेश मंत्रिस्तर की फ्रेमवर्क वारता होगी इस वारता में आपसे हितके क्षेत्रिय और वैश्रिक मुद्नों पर भी विचारों का आदाम प्रदान किया जाएगा इससे पहले कल भारत और अस्ट्रेलिया के बीच दिपक्षिय रक्षा और रन्नीतिक संबंधों को और अधिक मजबूती प्रदान करने के लिए 2 प्लस 2 मंत्रिस्तरिय वारता हुई थी दोनों देशों ने लगवपक्षिय और बहवपक्षय सहयोग मजबूत करने के साजे हित की प्राथमिक्ताओं पर भी विचार साजागी इंडोनेशिय के राजानी जगारता में आस्यान भारत मीडिय एक्सचेंज प्रोग्राम के तहट आठ सदस्जिय भारतिय मीडिया प्रतनित मंडल ने आस्यान के महासेचिय वजु रक्टर काओ किम हॉर्ण के साथ मुलाकात की इस दोरान आसियान के महासच्चियों ने भारत आसियान साज़ेदारी के प्रिशंसा करती है कहा कि भारत आसियान के एक प्रमुख व्यापक रणनीति साज़ेदार के रूप में उभरा है और तीन दशक लंबी आसियान भारत साज़ेदारी में दोनों ही पक्षों को फायदा पहुचा है भारत की सकरात्मक भूमिका की सराहना भी करता है इंडोरेशय की राजधानी जकारता में आसियान भारत मीडिया एक्चेंज प्रोग्राम के तहट आठ सदस्य भारत मीडिया पृतिनिधी मंडल ने आसियान के महासचीव डॉक्टर काउ की महौन से मुलाकात की भारती मीडिया पृतिनिधियों को संबोधित करते वे महासचीव ने इस बात पर जूर दिया कि आसियान भारत के साथ अपने संबंधों को बेहत महत्व देता है उन्होंने तीन दशक लंबे भारत आसियान संबंधों के एक वयापक रणीतिक साज्यदारी में विक्सित होने पर प्रकाश डाला ड्रक्टर काउ ने आने वाले वर्षों में डिजिटल अर्थ वेवस्था, परियतन, समुदरी सुरक्षा, आतंगबाद की विरुथ लणने और वयापार सहयुक जैसे शेत्रों में भागिदारी के और भी पिरगाः होने के उम्में जताई ड्रक्टर काउ ने शेत्रे वयापक आर्थिक साज्यदारी RCEP में भारत के शामिल होने के वकालत करते वे कहा किसे दोनों पक्षों के लिए बहतर वयापार अफसरों का मार्ग पिरशस्त होगा रूस युकरेन युदो और इस्राइल हमाज संघर्ष के मुद्धे पर ड्रक्टर काउ ने कहा कि आस्यान ने हमेशा कहा है कि संघर्षों को बाच्चित के माध्यम से हल किया जाना चाहिए अचिए युकरेन युदो युकरेना चाहिए डॉक्टर काउ ने भारत और आसियान के बीच पीपल टुपीपल कॉंटेक्ट पर प्रसंता वयक्त की आसियान भारत मेडिया एक्सचेंज कारिकरम के तहत भारतिय पत्रकारों के द्वारा आसियान देशों का दौरा और आसियान देशों के पत्रकारों दौरा भारत का पारस पर एक दौरा शामिल है इससे दोनों शेत्रों के पत्रकारों की बीच आसियान और भारत की बीच सामाजिक आर्थिक और सांस्किर्टिक लोकाचार की गहरी समझ को बढ़ावा मिलता है कि हमारे युवा इतनी क्षमता रखते हैं कि वो किसी भी उचाई तक जा सकते हैं। परधान मंतरी नरेंदर मोधी की है कि युवाओं को अफसर दो और वो अपने आप इतनी क्षमता रखते हैं कि इसको किसी भी स्तर तक ले जा सकते हैं। भारत को HDI प्रशांद महाक शेत्र में एक कंटेंड का एक नया हब बनाने की जो पहल की गए उसमें युवाओं को प्रोसाहन देने के लिए हाथ से ये Creative Minds of Tomorrow इसके तीसरे संस्क्रण का उदखाटन किया गया। युवाओं के लिए काफी होसला अफजाई का दिन। और बुलेटिन में अब बात विक्सित भारत संकल प्यात्रा की। विक्सित भारत संकल प्यात्रा देश के कई लाकों में चल रही, इसी के धहत गुजरात के तमाम जिलों में भी यात्रा निकाली जा रही। नर्मदा जिले की गाउं में भ्रमण कर रही विक्सित भारत संकल पयात्रा रथ नांदो तैसील के जियोर पाटी गाउं पहुंचा जहाँ पर ग्रामिनों ने कुम-कुम तिलक लगा करके रथ का भव्य स्वावित किया। जियोर पाटी गाउं पहुंची जहां ग्रामिनों ने कुम-कुम तिलक लगा कर रथ का भव्य स्वावित किया। धर्शना बेन जर्दोष कारिक्रम में उपस्तित रही। उन्होंने लोगों को विक्सित भारत की प्रतिग्या दिलाई। इस कारिक्रम में ग्रामिस्तर पर एवं आदिवासी तहसील पर पाँच योजनाओं के स्टॉल के माध्यम से नागरिकों को जानकारी दी गई। साथी नए लाभारतियों का पंजी करण भी किया गया। विक्सित भारत संकल प्यात्रा कारिक्रम का मुख्योदेश ये सरकार की जन कल्यानकारी योजनाओं का लाव पात्र लोगों तक पहुचाना और योजनाओं की जानकारी देना है। विक्सित भारत संकल प्यात्रा का शांदार सफर इन दिनों देव भूमि हमाचल के तीन जन जाती जिलों में जारी है। प्रदेश के चम्बा जिला के जन जाती एक शेत्र भार मौर में संकल प्यात्रा को लोगों का जबर्दत समर्थन मिल रहा है। चम्मा के अलावा के नौर और लाहॉल स्पीती में भी लोगों को यात्रा रत के जरीये सरकार की कल्यानकारी और जनाओ की जनकारी दी जानकारी दी जाने है। प्रदेश के चम्मा के नौर और लाहॉल स्पीती का जनजातिय समाज पियम मोदी को धन्यवाद कर रहा है। विक्सित भारत संकर प्यात्रा के जरीये लोगों को केंडर सरकार की विभिन जनकल्यानकारी यूशनाओं की जानकारी दी जानकारी दी जा रही है। सूचना इवं प्रसारन मंत्राले भारत सरकार की केंडरिय संचार ब्योरो हमीरपूर के प्रभारी सुर्जीत सिंग ने बताया की संकल्प यात्रा के दौरान चंबाजिला के भर्मौर विधानसभा की विभिन पंचायतों का दौरा किया जा रहा है। लिम्टेड भिवाग द्वारा ड्रोन के माध्यम से किसानों को सेप के पौधों के उपर द्वाई का स्प्रे कैसे किया जाता है वो भी दिखाया गिया है। कडाके की ठन के बावजूद जनजातिक शेत्र भर्मौर में जारी यात्रा को जनता का अपार समर्थन मिल रहा है। जनजातिय इलाके के लोग यात्रा रथ के पास खुद से जानकारी लेने पहुंच रही हैं। वहीं विभिन विभागों के अधिकारी योजनाओं की जनकारी जनता को पहुंचा रही है। भर्मौर की 24 पंचायत की प्रधान कुमारी बाला ने कहा कि विक्सित भारत संकल प्यात्रा करत उनकी पंचायत में भी पहुंचा है। उन्होंने सरकार द्वारा पंचायत के लोगों को केंजरे योजनाओं की जानकारी देने के लिए पीम नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। प्लॉक के बरी पंचायत में भी यात्रा का उत्साह दिखा। कि नौर के संगल पंचायत में भी विक्सित भारत संकल प्यात्रा के माध्यम से लोगों के घर घर जानकारी दी गई। रुज़ान बढ़ाने के लिए भी व्यापक स्तर पर प्यास किये जा रही हैं जिससे भविश्य में हर वर को लाब मिलेगा। लाभारती विक्सित संकल प्यात्रा को देश के विकास की नई उम्मीद बता रही है। इसमें जो भी हमारे घर में हम कुछ भी जो कुछ भी यूज़ करते हैं उसी को प्रयोग करके राकृत्ति खेति को अपनाना है। विक्सित भारत संकल प्यात्रा प्रदेश के तीन जिलों के 100 से अधिक जनजात्य ग्राम पंचायतों में जारी है। और सिसीता रामनेगी और लाहुलस्पिती से कुंदन की रिपोर्ट और आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से नज़र डाल लेते हैं अब तक की हेड्लाइन्स पर प्रधानमंत्री मोदी ने आज फिर उत्राखंड के सीम से की फोन पर बात सुरंग में फसे श्रमिकों के वीडियो और खाना पहुंचाने की दी गई जानकारी पीम ने का आज श्रमिकों को सुरक्षित निकालना है सर्वोच प्राथमिक्ता राजस्थान ते लंगाना में चरम पर चुनाव प्रचार पीम मोदी और अमित्ष्राह समेट जेपी नडडा राजस्थान में करेंगे रैलियां और रोडशो अन्य दलो ने भी संभाला मूर्चा कॉंग्रस ने जारी किया राजस्थान का चुनावी घोशना पत्र सरकारी नौकरी और भीमा योजना समेट किये गए लुभामने वादे गहलोत खड़गे समेट राहुल गान्धी आज करेंगे कई चुनावी रैलियां राष्टपति द्रापदी मुर्मोड इशा के दौरे पर मायूर भंज में कौशल प्रिशिक्षन केंद्रका की आउध घाटन बादाम पहार से तीन नई ट्रेनों को भी दिखाई हरी जंडी भारत अस्टेलिया के विदेश मंत्रियों के बीच दिल्ली में आज फॉरेंड मिनिस्टेरियल फ्रेमवर्क डैलॉग रणनीतिक साज़दारी में सहयोक के अलावा ख्षेत्रे और अंतरास्टे मसलों पर होगी बात चीत इस्दराइल हमास संघर्ष पर चर्चा के लिए ब्रिक्स देशों के अपात कालिन वर्चुल बैठक आज दक्षन फ्रीका के रास्टपती करेंगे बैठक के दिख्षता सैंतरास्ट महासची भी होंगे बैठक का हिस्सा और गोवा में चल रहे भारती अंतरास्टी फिल्म होत्सव में हुआ क्रियेटिव माइन्स अफ टुमोरो का उधगाटन सूचना और प्रसारण मंत्री अनराक सिंध ठाकुरने की शुरुआत ICC विश्रकप के फाइनल्स में भेले ही भारती क्रिकेट टीम को आस्टेलिया के हाथो हार मिली लेकिन जिस तरह से प्रदर्शन टीम ने पूरे विश्रकप में दिखाया उसकी प्रशन सा हर और हो रही है फाइनल मैच के बाद प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने टीम के खिलाडियों के साथ मुलाकात की और उनकी होसला अफजाई की आप लोग पुरा दस दस केम जीत के आए हो कि तो होता रहता है आप लोगों को देख रहा है कि महनद बहुत थी है लेकिन का बगो करेला ना पड़ता है अमें तो बहुत अच्छा किया इस बाद तो गुष्रादी बोलतो हो एसने बड़तो हो दोड़तो आप दोड़तो गरचा कि आप लोग बहुत अच्छी मैनद की है कि चलिए फुता रहता है साथ को एक दूसरों को जरा होसला बुलंद करते जलिए और जब आप लोग प्री होगे कभी दिली आएंगे तो बैठोंगा पूंगा पूंगा मेरी तरफ सनिमंतरन है आप सब्सक्राइब आस्ट्रेलिया के खिलाफ पांच मैच्चों की टीट्पेंटी सिरीज के लिए भारती टीम की घोशना कर दी गई है 23 तॉमबर से शुरू हो रही सिरीज में सीवा टीम के कप्तानी सूरिकुमार यादा को दी गई है जबके रुतराज गयाकपार को उप कपतान बनाया गया है शिवम दुबे और आवेश खान की भारती टीम में वापसी हुई है आखरी के दो मुकाबलों में टीम के साथ जुड़ने वाले शियर सियर बाद में उप कपतानी की जिम्मेदारी संभालेंगे औस्ट्रेलिया के खलाफ होने वाली पाच मैचों की टी-20 सिरीज के लिए भारती टीम इस प्रकार है सिरीज का पहला मुकाबला 23 नॉवंबल को विशाखा पत्नम में खेला जाएगा 33 साल के सुर्कुमार यादों ने भारत के लिए अब तक तिरपन T20 इंटरनाशनल मुकाबले खेले हैं जिसमें उन्होंने 46.02 के औसत से 1841 रद बनाए हैं जाहिर तोर पर भंडे विशुकप के रोमांच के बाद अब भारती क्रिकट प्रेमियों के लिए T20 सीरीज का रोमांच सामने होगा जां भारती टीम की नजर ना सिरिफ जीत दर्ज करने पर होगी बलकि T20 विशुकप को ध्यान में रखकर टैलेंट कूल को बढ़ाने पर भी रहेगी फीफा फुटबॉल विशुकप 2022 में अरजिंटीना के विजे अभियान के दरान लानल मेसी की पहनी हुई 6 जर्सी इसको आज निलाम किया जाएगा निलामी में एक करोण डालर यानी करीब 83 करोण रुपए से ज्यादा की राशी मिलने की संभावना है अपने दमदार खेल से अरजंटीना फुर्बॉल टीम को 2022 फुर्बॉल विशुकप का सरताज बनाने वाले लानल मेसी एक बार फिड चर्चा में है लेकिन इस बार अपने खेल के लिए नहीं बलकि उस टी-शिट के लिए जिसको पहन कर उन्होंने अरजंटीना को विशु पुर्बॉल का खिताब दिलाया फीफा विशुकप 2022 में आरजंटीना के विजई अभियान के दोरा लियोनल मेसी की पहनी हुई साथ में से छे जर्ची को निलाम किया जाएगा निलामी में एक करोड डॉलर यानि लगभग 83 करोड रुपे से अधिक की राशी मिलने की आशा है निलामी करने वाली संस्था साधवी के उनसार ये खेल यादगार वस्तों का अब तक का सबसे मूर लिवान संग्रह बन सकता है साधवी ने सुमवार को कहा कि वो अरजंटीना के कप्तान लिवानल्ड मैसी की कतर में पहनी गई साथ जर्चियों में से छे को नियुआक में बिकरी के लिए रखेंगे इनमें वो जर्चियों भी शामिल है जो उन्होंने फ्रांस के विरुद फानल में एतिहासिक जीत के दोरान पहनी थी मैसी फूर्बॉल के दूसरे कई खिलाडियों के तरहा अकसर प्रतिएक मैच के अंत में प्रतिद्वन्दी टीम के किसी खिलाडी के साथ अपनी टीशिर्ट की अदला बदली करते रहे हैं गौर तलब है कि कतर विश्व कप में आर्जेंटीना ने फानल में पेलालिटी शूट आउट में फ्रांस को हरा कर तीसरी बार विश्व खताब पर कबज़ा जमाया था स्पोर्स डेस्क डीडी नियूज और बारसलोना के स्टार फुटबॉलर गावी जॉर्जिया के खिलाफ यूरो दोहजा चौबिस क्वालिफायर खेलते हुए गंभी रूप से घायल हो गया है गावी के दाएं घुटने में चोट आई है बारसलोना कलब के मताबिक गावी को अब सरज़री के दोर से गुजरना पड़ेगा जिसके चलते हैं ये मिट फिल्डर अब से आट से दस महिने तक शायद फुटबॉल की फिल्ड से दूर नजर आ सकता है गावी बारसलोना के लिए 111 मकाबले खेल चुके हैं जिसमें उन्हें उन्हें साथ गोल किये जबकि 12 में उन्हें असिस्ट किया स्पिन की और से इस खिलाडी ने 27 मैचों में हिस्सा लिया जहां पर उन्हें पांच गोल किये रिकॉर्ड सातनी बार ATP फाइनल्स का खिताब जीतने वाले दुनिया के नमबर एक टेनिस खिलाडी नुवाग जोकविच सोमवार को मालागा पहुँचे जहां वो डेविस कप के मकाबले में सर्बिया टीम के साथ होंगे सर्बिया के टीम डेविस कप में गुरवार को बिरटन से मुखाबले के लिए सर्बिया के टीम को माइनव वग्यानिक बढ़ध हासल है दरसल बिरटन के टीम में डैनी वांस और एंडरी मुर्य शामिल नहीं है ऐसे में सर्विया के लिए जीत की रह आसान मानी जा रही है हाला कि कैमरिन नूरी जरूर टीम में शामिल है इटली की फुटबॉल टीम ने यूरो दोजार चौबीस के लिए कौलिफाई कर लिया है टीम ने ये कामिया भी यूकरेन के साथ गोल रही ड्रॉ मुकाबला खेल करके हासल किया यूकरेन के लिए अभी भी कौलिफाई करने का रास्ता प्ले आफ के खुला हुआ है इटली की टीम गृपसी में इंगलेंड के बाद दूसरे स्थान पर रही वैसे अब प्ले आफ मुकाबले में ड्रॉ 23 नॉम्मर को सामने आएगा प्ले आफ के सारे मुकाबले मार्च में खेले जाएंगे चोड़ा सब रेक लेते हैं करे मज़ आई आप देख रहे हैं लीडी मुज समाज की बेडियां तोड़ कर हासिल किये अनोखे मुकाब उज्वल भविशिक के स्वपने के साथ उन्मुक्त गगन में भरी उड़ान बाधाओं के बंधन काट कर साबित की अपनी पहचार जो अपने बुलंद होसलों से समाज इक बेडियां तोड़ कर लिख रही है वीरता की गाठाण मैं उन्मुक्त मैं स्वच्छन मेरा धे अनन, मेरी बिशा अनन मिलिए ए फ्रेना दैक शक्सितों से मेरे साथ कारिक्रम तेजस्विनी में सेफ डीडी न्यूस पर किस राज्य में किसकी बनीगी सरकार क्या है राजनेतिक दलों के दावे और क्या है उनकी हाकिकत हर राज्य की चुनावी खबर और जंदा के मुद्दे होगा चुनाव से चुनी हर खबर का अपडेट देखिए जनादेश सोंबार से शुकरबार हर शाम साथ बजे सिर्फ डीडी न्यूस पर रोजगार के मोर्चे पर अच्छी खबर है संगठित क्षेतर में नई नौकरियां बढ़ी हैं कर्मचारी भविश्य निदी संगठन यानि ये पीएफो ने सितंबर में 17,21,000 सदस्यों को जोड़ा है ये जनकारी श्रम मंतला दारा जारी आंकड़ों में सामने आई शुमवार को श्रम मंतला ने बताया कि सितंबर महीने में 8.92 लाख नए सदस्य एपीएफों की उजनाई से जुड़े नए सदस्यों में 58.92 फीजदी 18-25 साल की उम्र के हैं ये बताता है कि वो सदस्य कारबल से जुड़े हैं इसमें बड़ी संख्या युवाओं की है इनमें से कई ऐसे हैं जिनने पहली बार नौकरी मिली है नीमित वेतन पर रखे गए लोगों के आकड़ों से पता चलता है कि 11.9-3 लाख सदस्य बाहर निकले लेकिं फिर वे किसी फिर से वो एपीएफों के साँ जुड़े यानि उन्होंने अपनी नौकरियां बदली आकड़ों के मताबिक सतंबर में 3.6-7 लाख सदस्य एपीएफों से बाहर हुए थे यह पिछले महीने के मकाबले 12.1-7 फिस्दी कम है एपीएफों से बाहर होने वाले सदस्यों की संक्या जून 2023 से लगातार घट रही है वंत्राने ने बताया कि सतंबर के दोरान 8,92,000 नए सदस्यों में से 2,26,000 महीलाएं हैं जो कि पहली बार एपीएफों में शामिल हुई हैं पेरोल के राजवार आकड़े के मताबिक सबसे ज़्यादा सदस्य से महरास्ट्रा, तमिलनाड, करनाटक, गुजरात और हर्याना में जोड़े गए हैं अब पिछले 9 वर्षों से लगातार गरीब वंचित वर के लोगों को सशक्त करने के लिए कई तरह की योजनाओं की शुरुवात की गई है, इनी में से एक है पिम स्वनिधी योजना स्वनिधी योजना के तहरे देश के रेड़ी और पटरी वालों को अपना खुद का काम नए सिरे से शुरू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा 10,000 रुपए तक का लोन मुहया कराए जाता है इस स्वनिधी योजना को प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मिरभर निदी के नाम से भी जाना जाता है ताजा आकणों की बात करें तो 55,000 लाग से जादा स्ट्रीट वेंडर्स को पीम स्वनिधी योजना का लाभ मिल चुका है सरकारी आकणों के मताबिक अब तक 9,600 करोड रुपए के लोन दिये जा चुके है 67,000 लाग से जादा लोगों ने इसमें आवेदन किया और करीब 62,000 लाग से जादा आवेदन को स्वीकार किया गया मंत्राले के मताबिक इस योजना को अब दिसम्बर 2024 तक बढ़ा दिया गया है स्वनिधी योजना के तहत सरकार दोरा 10,000 रुपए का लोन प्राप्त किया जा सकता है हाली में SBI की एक रिपोर्ट आई थी जो ये कहती है कि योजना के 75 फीस्दी लाभार्थी गैर सामाने वर्ग से है कुल वित्रण में OBC का हिस्सा करीब 44 फीस्दी है और SCST का हिस्सा 22 फीस्दी इस तरह से समाजिक ताने बाने को दूर या संतुलित करने के लिहाद से ये योजना काफी इंपॉर्टन्ट साबित हो रही है कुल महिलाओं में अगर हम महिलाओं की बात करें कुल लाभार्थियों में तो वो 43 फीस्दी है और शहरों में महिलाओं का सरशक्ती करण किया जा रहा है इस योजना के जरिए दरसल अगर आप 10,000 लोन लेते हैं उसके बाद चुका देते हैं तो आपको 20,000 रुपए का लोन मिलता है ऐसे लोगों का अनुपात 68% है और अगर आप 20,000 रुपए भी चुकाते हैं तो आपको फिर 50,000 रुपए का लोन मिलता है ऐसे लोगों का अनुपात 75% दी है यानि 10,000 से 50,000 के बीच में आपको ये फाइदा मिलता है और कई लाख स्ट्रीट वेंडर्स इसका फाइदा उठा चुके हैं ओपन AI से निकालेगे Sam Altman अब Microsoft से जुड़ने जा रहे है Microsoft के CEO सत्या नडेला ने खुद इसका एलान किया Sam Altman के अलावा Greg Brockman भी एक नई उन्नत AI अनुसंधान टीम का नित्रित्र करने के लिए Microsoft की Research टीम से जुड़ेंगे देखिए यह हमारी खास रिपोर्ट Sam Altman को कुछ दिन पहले ही Open AI के CEO के पत से बरखास्त कर दिया गया था ऐसे में उनके भविश्य को लेकर चर्चाएं चल रही थी जिनको लेकर Microsoft CEO सत्या नडेला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट साज़ा कर जानकारी दी उन्होंने बताया कि Altman और Brockman अपने सहकर्मियों के साथ Microsoft से जोडने जा रहे हैं उन्होंने कहा Microsoft Open AI के साथ साज़धारी बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध है अपने प्रोड़क्ट के रोडमैप Microsoft Ignite में घोशित हर चीज़ को लेकर इन्नोवेशन करते रहने की अपनी क्षमता और अपने रहाकों और साज़धारों का समर्थन बरकरार रखने की अपनी कुशलता पर हमें भरोसा है हम इमेट शियर और Open AI की नई लीडर्शिप टीम को जानने और उनके साथ काम करने को लेकर उठसुख हैं हमें ये खबर साज़ा करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अपने सहकर्मियों के साथ सैम आल्टमैन और ग्रेक ब्रॉक्मैन नई उननत AI रिसर्च टीम का नेतरितु करने के लिए Microsoft जोइन करेंगे नडेला ने कहा हम उनकी सफलता के लिए उन्हें जरूरी संसाधन उपलब्ध कराने के लिए जल्द आगे बढ़ने की उम्मीद करते हैं सत्या नडेला के इस एलान का आल्टमैन ने जवाब दिया है अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उन्होंने आर्टिफिशल एंटिलिजेंस पर हो रहे प्रियास का जिक्र करते हुए इतना लिखा ये मिशन जारी रहेगा वही टेसला के सीईओ एलन मस्क ने स्वामवार को आल्टमैन और ब्रॉक्मैन की न्यूक्ति की खोशना करने वाली नडेला के एक्स पोस्ट का जवाब देते हुए कहा अब उन्हें टीम्स का उप्योग करना होगा दरसल मस्क माइक्रोसॉफ्ट टीम्स का जिक्र कर रहे थे जो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा डेबलब बिजनेस कम्यूनिकेशन प्लेटफॉर्म है एलन मस्क ने ये भी कहा कि उन्नत आर्टिफिशल एंटलिजेंस के जोखिम और क्षमता को देखते हुए जनता को सूचित किया जाना चाहिए कि बोर्ड को ऐसा क्यों लगा कि उन्हें इतनी कठोर कार्वाई करनी पड़ी ओपन आई कंपनी के बोर्ड ने 17 नॉम्बर को ही CEO Sam Altman को पद से बरखास्त कर दिया था ओपन आई ने इसके पीछे कारण दिया कि Sam बोर्ड के साथ सही से कम्यूनिकेट नहीं करते हैं जिसके कारण बोर्ड के लिए काम करना मुश्किल हो रहा है ताजय अपडेट के मुदाबिक Altman की बरखास्त की और Great Brockman के इस्तिफ़े के बाद ओपन AI से तीन सीनियर रिसर्चर्स ने भी इस्तिफ़ा दे दिया था और कई अन्य लोगों के जाने की तयारी है रिपोर्ट में कहा गया Altman की बरखास्त की के बाद कुछ करमचारियों का जाना बेहद निराशा का संकेत है Bureau Report DD News कहानी थोड़ा सा आगे बढ़ी है Sam Altman के साथ जो पहले काम कर रहे थे Open AI में 500 से 700 लोग ये कह रहे हैं कि उनको वापस लाया जाए नहीं तो वो पूरी तरह से रिजाइन कर देंगे अब Microsoft के सत्ता निडिला भी ये कह रहे हैं कि वो Open AI में जाने के खिलाफ नहीं है Sam Altman जाते रहेंगे लेकिन Microsoft लीट करते रहेगा इस पूरे AI के जो प्रोजेक्ट है इस पर हमारी नजर बनी गाएगी लेकिन आब नजर डालते हैं कारोबार जिगत की कुछ और एहम ख़बरों पर फटा फटा अंदाज में इंडिया Renewable Energy Development Agency यानि ERADA का IPO मंगलवार 21 नमबर को लाँच हो रहा है निवेशक इस इश्यू के शेरों के लिए 23 नमबर तक बोली लगा सकेंगे इश्यू का प्राइस बैंड 30 से 32 रुपे प्रतिशेर है चीन और सौधी अरब ने साथ अरब डॉलर के करेंसी स्वैप समझोते पर हस्ताक्षर किये है मिडिल इस्ट के देश अपने तेल के अलावा होने वाले कारोबार को डॉलर से अलग करना चाहते है ये समझोता तीन सालों के लिए है सवधी अरब तेल का सबसे बड़ा नर्यातक देश है और चीन सबसे बड़ा उप्भोगता उपे ने आई के निवेशिक साम अल्टमिन को नौकरी से निकालने के लिए बोर्ट के खिलाफ कानूनी कारवाई कर सकते हैं प्राइटर्स के रेपोर्ट के मताबिक कंपनी से 500 से 700 करमशारियों ने बोर्ट को लिखा है कि वे एक कंपनी से बाहर जाने के लिए तयार है इस बीच सैम ने माइक्रोसॉफ्ट की नई AI रेसरच टीम को जॉइन कर लिया है सतर अंडेला ने खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी दी रेलवे जल्दी ही मुंबाई की लोकल ट्रेंस में सामान बेशने के या हॉकर्स को लाइसेंस देने की तयारी कर रहा है सूत्रों के मुताबिक रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट पर 28 नॉम्बर को इसके लिए बोलिया लगाई जा सकती है इसके जरिये रेलवे का मकसद राजयसु को बढ़ावा देना है रेलवे आधिकारियों के मुताबिक 2000 हॉकर्स को लाइसेंस दिया जाएगा इन में से 1500 हॉकर्स लोकल ट्रेंस में और 500 हॉकर्स लंबी दूरी की ट्रेंस में समान बेच सकेंगे बाजार नियामक सभी के द्यक्ष मादवी पूरी बुच का कहना है कि वो फ्यूचर्स और आप्शन्स में निवेशकों की दिलचस्पी को लेकर के कन्फ्यूज और आश्चर चकित हैं उनके मुताबिक 90 फिस्दी लोगों ने इस सेग्मेंट में पैसा गवाया है लेकिं फिल भी लोगों की इसमें दिल्चस्पी बनी हुई है से भी चीफ के मुताबिक निवेशकों को लॉंग टर्म पर ध्यान देने की जरूरत है नवंबर मैने में अब तक क्रिप्टो करेंसी में 173 मिलियन डॉलर का नुकसान होगा जिसमें दू घटनाओं से 90 फिस्दी का नुकसान होगा ब्लॉक्चेन और स्माट कांट्रेक्ट सुरक्षा कंपणी सरकिट के मुताबिक नॉंबर में पहले ही 2023 में चोथा सबसे बड़ा मासी घटा दर्ज किया गया है RBI ने नियामा गनपालन में कमियों के लिए 4 सहकारी बैंकों और एक गैर बैंकिंग वित्तिय संस्थान पर 60 लाग रुपए से ज़्यादा कम जूर्माना लगाया है जिन सहकारी बैंकों और NBFC पर जुर्माना लगाया उनमें नासिक मर्चिंट्स कोपरेटिव बैंक लिम्टेड, मेसाड़ा अर्वन कोपरेटिव बैंक लिम्टेड, सांगली सहकारी बैंक लिम्टेड, पुद्दक कोट्टाई कोपरेटिव ताउन बैंक लिम्टेड और N अर्बियाई ने कर्ज में डूबी अनिलंबानी की कंपनी रिलाइंस कैपिटल के बोर्ड में डिरेक्टर के तौर पर हिंदुजा ग्रुप के पांच प्रतिनितियों को शामिल करने को मुझूरी दे दी। बारत में मुल्टी लेवल मार्केटिंग के जरी ये कारोबार करने वाली कंपनी एमवे इंडिया के खिलाफ प्रवर्टन निदेशाले ने मुलीन लॉर्णरिंग मामने में शिकायत दर्ज कराई है। इडी कारोब है कि एमवे इंडिया ने 4000 करोड रुपए की अवैय आय अर्जित किया और इसका एक बड़ा हिस्सा देश के बाहर स्थिद बैंक खातों में भेजा। इडी ने एमवे इंडिया एंटर्प्राइजेज प्रावेट लिम्ट के खिलाफ हैदराबाद सित्विशेश PMLA अदालत में चार्डशीट दाखिल की है। केंद्र सरकार ने विने एम टोंस को 30 नॉवंबर 2025 तक भारति स्टेड बैंक का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। नियुक्त से पहले टोंस पियस्वी बैंक में उप्रबंध निदेशक के रूप में कारे रद थे। सितंबर में SBI के वरिष्पत के लिए वित्य सेवा संस्थान बेरो दोरा राजी के सौमित वाले बैंक के उप्रबंध के सिफारिश की गई थी। दिल्ली के प्रगती मैदान में चल रहे 42 बायालेसमें भारत अंतरास्थी वैपार मेले में हर दिन काफी संख्या में दर्शक पहुंच रहे हैं। इनमें से जदातर दर्शक प्रधान मंतिरी नरेंड रमोदी के तस्वीर के साथ सेलफ़ी लेकर के भी उतसाइथ हैं। आपके व्यापार मेले में रोजाना काफी संख्या में दर्शक पहुंच रहे हैं जो मेलने में दर्शक पहुंच रहे हैं वो जमकर सेलफी भी ले रहे हैं और सबसे दाइब सेलफी ली जा रहे है पर दानमंती नरेंदर मोधी के cut-out के साथ कि यहां कि बहुत अच्छा लगा है और मोदी जी के साथ में मैंने फोटो भी आप इस अलपी क्लिक के अपनी और ज्यादा मैं कुछ क्या का हूं इनके लिए बहुत अच्छे है हमारे मोदी जी बार बार शाओंगी हमारे मोदी जी आगे करनाटका से आया हूँ काराटे चैंपेंशिप के लिए आया था और इदर जी ट्वेंटी समिट जो हुआ ता ना इसलिए इदर प्रगति मंदर को आया आज देखने के लिए और बहुत कुछ हुआ मुझे मोदी जी मेरा इंस्पिरेशन की तरह है वो उसका तिंकिंग ही तो कंप्लीट डिफरेंट है वो फ्यूचर के लिए देखते हैं और हमारा भारत तो बहुत ब्राइट होगा इनके गाइडेंस में मेले में इसमर काफी उतपाद मिलेट के भी देखे जा सकते हैं यहां पे बहुत सारे लोग विजिट कर रहे हैं इस मेले के अदर इंडिया इं दिखाई हमें मिलेट के लिए तो यहां मिलेट की दिमांड बहुत बढ़तीदारी है और मोदी जीने जैसे वर्ड्स यूज की हैं मिलेट के लिए इससे यूज शक्ती बहुत मजबूत हो रही है और यूज शक्ती को नहीं शक्ती नहीं दिशा मिल रही है और हम इसको हर श के उस तेम मार्केट में था नी जायव जो कि गतने है। साड़ी के टाइम फिर वह अलग पहनते हैं तो अलग अलग तरिया के साड़ी है अलग अलग तरीक किसके डिस्पले लगाया है यहां हर दिन सांस्कृति कालेक्रमों का भी आयोजन किया जाता है जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं कैमेरमेन आनंग कुमार के साथ किरीश मिचाना केटी न्यूज दिल ले विवानी में दुलहेडी गाओं के युवाओं दरा सफाई अभियान चला जा रहा जिससे गाओं की पूरी टीम मिल करके काम करती है युवाओं के सरानिय प्रयास के लिए प्रधान मंतरी मूदी भी अपने मन की बात कारिकरम में प्रशनसा कर चुके हैं इसके बाद युवाओं का उत्साह और अधिक बढ़ गया है अब युवाओं के वल अपने ही नहीं बलकि आसपास के कई गाओं में सफाई अभियान शुरू कर चुके हैं आपको दिखाते हैं स्पेशल रिपोर्ट और इसी के साथ मुझे दीजे जाज़त नमस्कार मिलिये हरियाना के दुलहडी गाओं के सुक्ष्टा प्रहरियों से युवाओं की ये टीम सामोहिक प्रयास वाश्रमदान की एक अनूठी मिसाल पेश कर रही है इस गाओं में कोई भी अपने घर के आसपास कुड़ा नहीं डालता यहां के युवा रोज़ना सुबह चार बज़े से लेकर साथ बज़े तक गाओं की सफाई करते हैं गाओं के भीतर और बाहर पगडंडियों पर पौधारों पड़ करते हैं नतीजा आज इनका गाओं इनके काम की बानगी प्रस्तुत करता है यह शुरुवात साल 2014 से हुई जब गाओं के युवा पवन सैनी वा उनके दो साथियों ने गाओं की गलियों में साफ सफाई का काम शुरू किया धीरे धीरे ये कारवा आगे बढ़ता गया और गाओं के स्कूलों के अध्यापक, रेटायर्ट, फोजी, किसान सभी इस मुहिम में जुड़ते चले गए आज इस्तिती ये है कि गाओं के हर घर से ट्रॉली के माद्यम से कूड़ा उड़ता है और गाओं की सभी गलियां वा साजनिक अस्तल साफ सुत्रे नजर आते हैं परियावन को पर और शफाई के ऊपर हम ये कहना चाहते हैं जी हमारे गाओं में तब से परदान मंतरी ने 2014 में सवस्ता के परती जो सवर्च वार्च सवस्मिशन का जो अभियान चला था हमने वी उसी टाइम ये परेड़ना ले ली थी कि हम भी अपने गाओं को अपने मतलब सहर को साप सुतरा रखेंगे और उसके बाद हमने जो सफाई वियान चला रखा है उसके साथ-साथ अमने परियावन के परते भी हमने गाओं में कम से कम ये देखो आप अपने कैमरे के नजर से दिखा भी सकते हो कि आजार पोदे कम से कम हमने लगा दिये जिन सवचता के प्रती बिल्कुल जागरूख हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं, हमने ट्राली भी चला सकी है, ट्रैक्टर ट्राली हर गर से कुड़ा उठाने के लिए, हमारे गाउं में नहीं तो कोई महिला नहीं, कोई साथी बाहर कुड़ा नहीं डालता हमारी, जब भी ट्राल लोगों से प्रेरित होकर अब आस पास के गाउं में भी साफ सफाई करने वालों की टीम गठित होनी शुरू हो गई है, जो सामुदाइक प्रयास का एक अनूठा उधारन है, गुड न्यूज जजबा इंडिया के लिए हिसार से, इंद्रवेश की रिपोर्ट, डीडी न्य जवेश की प्राइब और्वेश के लिए।